हेलो गाइस, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Rajani Ogre Official में। आज मैं बनाने वाली हूँ पराठा। पराठे आपने बहुत खाए होंगे, पर ये कुछ अलग टाइप का पराठा है,
सूजी और आलू का पराठा। आलू को उबालने के लिए एक गिलास पानी ले रही हूँ, उसमें आलू को छोटे छोटे काट कर डालकर 10 से 15 मिनट के लिए उबालने के लिए रख देते हैं। जब तक हमारा आलू उबल कर तैयार ना हो जाएगा, हम सूजी का पेस्ट तैयार कर लेंगे। डेढ़ से दो छोटी कटोरी में पानी लेकर हल्का तीखा करने के लिए आधी चम्मच दरदरा पिसा हुआ मिर्च डाली हूँ, बारीक कटा हुआ प्याज, ये ऑप्शनल है, पसंद ना हो तो ना डालें। बारीक कटा हुआ धनिया, स्वाद अनुसार नमक और एक से डेढ़ चम्मच तेल डालकर अच्छे से इन सबको मिक्स करके चलाते रहना है। इनमें उबाल आए तो सूजी को डालना है। मैं एक कटोरी सूजी ले रही हूँ, अच्छे से उबाल आ गए है, उसमें डालकर अच्छे से फैलाकर चलाते रहना है। हमारा सूजी कढ़ाई में ना चिपके इसीलिए इसे चलाते रहना है। इसे 10 से 15 मिनट के लिए चलाना है ताकि कढ़ाई में ना चिपके और हमारा पेस्ट अच्छे से तैयार हो जाए। इसे तब तक चलाते रहना है जब तक इसमें जो दाना दिख रहा है वो दिखना बंद ना हो जाए। हमारा सूजी का पेस्ट तैयार है, इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जो आलू उबालने के लिए रखे थे वो उबल गए, इसे कद्दूकस करके हल्दी, कलर मिर्च, स्वाद अनुसार नमक, काली मिर्च और अदरक पेस्ट, इन सबको डालकर अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको तब तक मिक्स करना है जब तक आलू का जो दाना दाना रहता है वो अच्छे से मैश ना हो जाए। अब जो सूजी का पेस्ट तैयार किए हैं उसको इसमें डालकर दोनों को मिक्स कर लेना है। जैसे आटा गूंद कर तैयार करते हैं ना, वैसे इन दोनों को गूंद कर तैयार कर लेंगे आटा जैसे। देखिए कितना अच्छा भी लग रहा है ना, बहुत ही अच्छा कलर इसका उभर कर आया है। बच्चे जिद करें तो आप यह नाश्ता ज़रूर ट्राई करना, बच्चों को खिलाना। हल्का तेल लेकर छोटे छोटे लोई बना लेना है। देखिए हाथ में नहीं चिपक रहा है ना, तेल लेने से नहीं चिपकता है। अब इसे मैदा या फिर गेहूं के आटे से बेल सकते हैं। गोल बेल लेना है छोटे छोटे, आप जैसे भी बेल सकते हैं, आपको जैसा भी शेप अच्छा लगे। मैं इसे गोल बेल रही हूँ। बच्चे इस नाश्ता को खाकर बहुत खुश हो जाएंगे। अब इसे कढ़ाई में एक से डेढ़ चम्मच तेल डालकर पका लेना है। हमारा पराठा लाल भूरा होने तक इसे पकाना है। हमारा पराठा भूरा होकर तैयार है। इसे आप बच्चों को सर्व करें। किसी भी सब्ज़ी या फिर चटनी में इसको खिला सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और यमी है। मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching.